पहला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने मैगलेना एंडरसन को अपनी पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में चुना है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा इस देश का नाम है स्वीडन। क्या नाम है? स्वीडन नाम है। और स्वीडन में जो मैगलेना एंडरसन है वो यहाँ की पहली महिला प्रधानमंत्री चुनी गई हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अमेरिका में जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है अनाहत सिंह। क्या नाम है? अनाहत सिंह इनका नाम है। और ये जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में वर्ल्ड एथलेटिक्स ने किसे women of the year award से सम्मानित किया है? तो ये पुरस्कार हमारे देश की प्रसिद्ध एथलेटिक की खिलाड़ी अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा वुमेन ऑफ the year का जो अवार्ड है ये अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में फॉर्च्यून इंडिया ने भारत की 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची जारी की है। इस लिस्ट में पहले स्थान पर किसको जगह दी गई है? तो ध्यान रखिएगा इस लिस्ट में है निर्मला सीतारमन। क्या नाम है? निर्मला सीतारमन इनका नाम है। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। और आप सभी को पता होगा कि निर्मला सीतारमन जी इस समय हमारे देश की वित्त मंत्री हैं, जो कि फॉर्च्यून इंडिया की भारत की 50 सबसे शक्तिशाली महिलाओं में टॉप पे रही हैं। तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं पहले स्थान पर निर्मला सीतारमन जी रही हैं, दूसरे पर नीता अंबानी, तीसरे पर सौम्या स्वामीनाथन है डब्ल्यू एच ओ वाली, फिर किरण मजूमदार शॉ है और फिर है सुचित्रा इल्ला। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फोर्ब्स के द्वारा जारी विश्व की 2021 में सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में कौन टॉप स्थान पर रहा है? तो यहाँ पर हम लोग फोर्ब्स की बात कर रहे हैं और फोर्ब्स की इस सूची में टॉप पर रही हैं मैकेंजी स्कॉट। कौन है? मैकेंजी स्कॉट हैं। आप सभी को पता होगा कि अमेजन कंपनी के जो संस्थापक रहे हैं जेफ बेजोस, उनकी ये पूर्व वाइफ रही हैं और ये इस समय दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला है। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अच्छा, इन्होंने पीछे किसको किया है? तो जो आपके जर्मनी की पूर्व चांसलर हैं एंजेला मर्केल, उनको इन्होंने कर दिया है पीछे। तो ध्यान रखिएगा मैकेंजी स्कॉट दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला है। दूसरे स्थान पर कौन है? तो दूसरे स्थान पर हमारी कमला बुआ है, यानी कि जो अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं। और हमारे देश से जो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन हैं वो इसमें सैंतीसवें स्थान पर रही हैं। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि दुनिया के सबसे शक्तिशाली महिलाओं में निर्मला सीतारमन जी सैंतीसवें स्थान पर हैं।
अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में पुरुष फ्रेंचाइजी क्रिकेट की पहली महिला कोच कौन बनी है? तो इनका नाम सारा टेलर है। क्या नाम है? सारा टेलर इनका नाम है। इंग्लैंड की पूर्व खिलाड़ी रह चुकी हैं, विराट कोहली की पूर्व एक्स भी ये रह चुकी हैं। तो अबू धाबी जो आपके टी टेन कंपटीशन होगा उसमें ये अबू धाबी की सहायक कोच बनी है। नाम इनका सारा टेलर है, तो बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में स्पेस में चलने वाली पहली चीनी महिला कौन बनी है? तो ध्यान रखिएगा स्पेस वॉक की बात की जा रही है और ये करने वाली पहली चीनी महिला बन गई है। नाम इनका है वांग यापिंग। क्या नाम है? वांग यापिंग इनका नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, एक नाम आपको और ध्यान रखना है जो कि है लियू यांग का। कौन है ये? तो अगर आपसे पूछा जाए कि स्पेस में पहुंचने वाली पहली चीनी महिला कौन है तो उनका नाम है लियू यांग। तो दोनों ध्यान रखिएगा, बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में सेल इंडिया कंपनी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो सेल की अगर हम बात करें, पहली महिला अध्यक्ष बन गई सोमा मंडल, ये पिछले साल जनवरी में बनी थी। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, जून 2021 में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की बात हो रही है और इसकी पहली कुलपति बन गई है कर्णम मल्लेश्वरी जी। कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पैरा खिलाड़ी अवनी लेखारा को खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया, वह किस खेल से संबंधित है? तो अवनी लेखारा की बात करें, ये हमारी एक पैरा शूटर है, जरूर ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, खेल रत्न पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी? तो इनका नाम मिताली राज है। क्या नाम है? मिताली राज इनका नाम है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस देश की नोगोजी ओकोंजी इवेला को विश्व व्यापार संगठन की महानिदेशक के रूप में चुना गया? ऑलरेडी पाँच से छह एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। तो ये नाइजीरिया देश की हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया? तो इनका नाम है नजहत शमीम। क्या नाम है? नजहत शमीम इनका नाम है। फिजी देश से ये आती हैं, यहाँ पर आप इनको देख सकते हैं। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अगस्त 2021 में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करें, इसकी जो पहली महिला निदेशक बन गई हैं उनका नाम धृति बनर्जी है। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। जब हम लोग जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा इसका हेडक्वार्टर आपको कोलकाता में मिलेगा और धृति बनर्जी डॉक्टर कैलाश चंद के स्थान पर इसकी पहली महिला निदेशक बन गई हैं। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में पिंक बॉल से शतक लगाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? ये काफी महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है यहाँ पर स्मृति मंधाना। क्या नाम है? स्मृति मंधाना इनका नाम है। अगर आपसे पूछा जाए कि पुरुष में पहले खिलाड़ी कौन रहे थे तो उनका नाम विराट कोहली है, और अगर आपसे पूछा जाए कि पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है तो इनका नाम है स्मृति मंधाना। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन थी? तो दस हजार रन की बात हो रही है, नाम इनका है मिताली राज। क्या नाम है? मिताली राज इनका नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। इनके बारे में आपको यह भी ध्यान रखना है कि इंटरनेशनल क्रिकेट में बीस वर्ष पूरा करने वाली ये पहली महिला क्रिकेटर है पूरी दुनिया की। तो ध्यान रखिएगा मिताली राज हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है, अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में National Council of Applied Economic Research की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में, यहाँ पर अपॉइंटमेंट हुआ है पूनम गुप्ता का। किसका? पूनम गुप्ता बन गई हैं। ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो यहाँ पर चुनी गई हैं, नाम इनका है रेखा एम मेनन। क्या नाम है? रेखा एम मेनन नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि बी आर ओ की कमांडिंग अधिकारी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है और इसकी पहली महिला कमांडिंग अधिकारी बनी है वैशाली हिवासे इनका नाम है। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको संयुक्त राज्य अमेरिका में पहली महिला ट्रेजरी सेक्रेटरी के रूप में नियुक्त किया गया? तो इनका नाम जेनेट एलेन है। क्या नाम है? जेनेट एलेन इनका नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो देख सकते हैं संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की ये पहली महिला ट्रेजरी सेक्रेटरी बनी है, ऑप्शन बी होगा करेक्ट। और ये यूपी पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि दो हज़ार इक्कीस गणतंत्र दिवस में आईएएफ की झांकी में हिस्सा लेने वाली पहली महिला फाइटर जेट पायलट कौन बनी है? तो इनका नाम है भावना कांत। तो ध्यान रखिएगा आईएएफ की झांकी यानी कि इंडियन एयरफोर्स की झांकी में हिस्सा लेने वाली ये पहली महिला फाइटर जेट पायलट बनी है, नाम इनका भावना कांत है। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। चलिए आपके लिए प्रश्न है, नीचे मुझे कमेंट में बताइएगा कि दो हज़ार बाईस में भी क्या किसी महिला ने इंडियन एयरफोर्स की झांकी में हिस्सा लिया था, उसका नाम क्या है, ये आप लोग नीचे हमें बताएंगे। अगला प्रश्न है कि मई दो हज़ार इक्कीस में भारत की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बनी है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। नाम इनका आश्रिता बी ओलेटी है। क्या नाम है? आश्रिता बी ओलेटी इनका नाम है। तो डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि ओलंपिक 2021 में एक मैच में तीन गोल करने वाली पहली महिला हॉकी खिलाड़ी कौन बनी है? तो ये रिकॉर्ड बनाया था आपके वंदना कटारिया ने। ध्यान रखिएगा, उत्तराखंड राज्य की ये खिलाड़ी हैं और 2022 में इनको पद्मश्री पुरस्कार भी दिया गया इनके इसी कारनामे के लिए। तो एक ओलंपिक के मैच में तीन गोल करने वाली ये भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में अमेरिका चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की पहली महिला सीईओ कौन बनी? तो इनका नाम सुजैन क्लार्क है। क्या नाम है? सुजैन क्लार्क इनका नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में असम की सरकार के द्वारा किस खिलाड़ी को उप पुलिस अधीक्षक के पद पर नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है हिमा दास। क्या नाम है? हिमा दास इनका नाम है। ऑप्शन बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चैंपियंस एंड वेटरन समिति का अध्यक्ष निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? तो चैंपियंस और वेटरन समिति की बात हो रही है, इसकी अध्यक्ष बन गई है एमसी मैरी कॉम। क्या नाम है? एमसी मैरी कॉम नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में अंतरराष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो इंटरनेशनल नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड की बात हो रही है। काफी महत्वपूर्ण यह प्रश्न है, जरूर ध्यान रखिएगा। इसकी अध्यक्ष बन गई है जगजीत पवाडिया। क्या नाम है? जगजीत पवाडिया नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में व्यापार व विकास पर संयुक्त राष्ट्र कार्यक्रम के नए महासचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो अंकटाड की बात हो रही है और इसकी जो नई महासचिव बनी है इनका नाम है रेबेका ग्रीन स्पैन। ध्यान रखिएगा, अंकटाड की ये नई महासचिव बनी है और ये आती है कोस्टा रिका देश से, तो नाम रेबेका ग्रीन स्पैन है। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में तडांग मीनू को किस खेल संगठन के कोच समिति का सदस्य नियुक्त किया गया है? तो ये बन गई है ए आई बी ए की, यानी कि जो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन है उसकी कोच समिति की ये मेंबर बनी है। तो बी होगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में माउंट पोमेरी पर चढ़ाई करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो ये हमारी दो महिलाएं हैं, एक का नाम है बलजीत कौर और दूसरी है गुनबाला शर्मा। तो जरूर ध्यान रखिएगा, इन दोनों ने माउंट पोमेरी की चढ़ाई की है और ये भारत की पहली महिला है जिन्होंने इस प्रकार का कोई काम किया है। तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगर हम लोग बात करते हैं कि बलजीत कौर कौन है, तो ये हिमाचल प्रदेश की है, राजस्थान से गुनबाला शर्मा है और नेपाल में स्थित जो माउंट पोमेरी है उसके ऊपर इन्होंने चढ़ाई की है। तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष के नए कार्यकारी सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है प्रीति सिन्हा की। किसकी? प्रीति सिन्हा की नियुक्ति हुई है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में नजला बॉर्डन रोमधन किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? तो ये आपके ट्यूनीसिया देश की पहली महिला पीएम बन गई है। नाम इनका है नजला बॉर्डन रोमधन। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में काजा क्लास किस देश की पहली महिला पीएम बनी है? तो काजा क्लास की बात करें, ये बन गई है आपके एस्टोनिया की। कहाँ की बनी है? एस्टोनिया की बनी है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं एस्टोनिया आपके यूरोप का एक छोटा सा देश है जिसकी राजधानी आपको तलिन में देखने को मिलेगी और इसी की पहली महिला पीएम बनी है। नाम इनका है काजा क्लास। अगला प्रश्न है कि हाल ही में वाल्ट डिज्नी ने अपने अट्ठानवे साल के इतिहास में पहली बार किस महिला अध्यक्ष की नियुक्ति की है? तो वाल्ट डिज्नी ने यहां पर नियुक्ति की है सुजन अर्नोल्ड की। किसकी? सुजन अर्नोल्ड की नियुक्ति की है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ये वो वाला सूजन नहीं है, स्वालोन वाला सूजन नहीं है, सूजन इनका नाम है, सूजन नहीं सुजैन इनका नाम है। तो ध्यान रखिएगा सुजैन अर्नाल्ड यहाँ पर नियुक्त हुई है। डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं सुजैन अर्नोल्ड है जो कि वाल्ट डिज्नी की नई सीईओ बनी है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय मूल की जो अनीता आनंद है ये किस देश में रक्षा मंत्री नियुक्त हुई? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो अनीता आनंद की बात करें, ये आपके कनाडा के डिफेंस मिनिस्टर बन गई हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पैरालंपिक्स में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ये प्रश्न भी ऑलरेडी दो से तीन एग्जाम में आ चुका है। नाम इनका अवनी लेखारा है। मैंने अभी आपको ऊपर बताया था कि पिछले साल इनको खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया है। ये हमारे पैरा शूटिंग की खिलाड़ी हैं। ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक में दो पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन है? तो इनका नाम है पीवी सिंधु। आप सभी को यह पता होगा कि 2016 में जो हमारे रियो डी जेनेरियो में ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने बैडमिंटन में सिल्वर जीता था और इस साल जीता है ब्रॉन्ज। तो इस प्रकार से ये पहली महिला बन गई है जिन्होंने दो मेडल जीता है। ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पहले पुरुष कौन है जिन्होंने दो मेडल जीता है तो उनका नाम है सुशील कुमार। तो दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न है कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में सिल्वर पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो इनका नाम है अंशु मलिक। क्या नाम है? अंशु मलिक इनका नाम है। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं अंशु मलिक है जिन्होंने आपके अक्टूबर महीने में सत्तावन किलोग्राम वर्ग में वर्ल्ड कुश्ती चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। ऑप्शन सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में पद्मश्री प्राप्त करने वाली पहली महिला फुटबॉल खिलाड़ी कौन है? तो इनका नाम है ओइनम बेम्बेम देवी। क्या नाम है? ओइनम बेम्बेम देवी इनका नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में सृष्टि गोस्वामी किस राज्य की एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनी? तो सृष्टि गोस्वामी की बात करें, ये बनी थी आपके उत्तराखंड राज्य में।
24 जनवरी 2021 के दिन, राष्ट्रीय बालिका दिवस के दिन। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में जो रेशमा मारियम है ये आपके किस राज्य में सबसे युवा पंचायत अध्यक्ष चुनी गई? तो लगभग ये आपके दिसंबर 2020 के लास्ट में चुनी गई थी। नाम इनका रेशमा मारियम रॉय है और ये बनी थी केरल में। कहाँ पर? केरल में ये बनी थी। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में मीनाक्षी वर्मा को किस राज्य में एक दिन के लिए गृह मंत्री बनाया गया? तो मीनाक्षी शर्मा, मीनाक्षी वर्मा जो कि एक कांस्टेबल हैं, इनको मध्य प्रदेश राज्य में एक दिन के लिए होम मिनिस्टर बनाया गया था। ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में युद्ध सेवा मेडल प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इनका नाम भी आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। इनका नाम है मिंटी अग्रवाल। क्या नाम है? मिंटी अग्रवाल इनका नाम है। तो ऑप्शन डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस भारतीय को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता के रूप में नियुक्त किया गया? तो ध्यान रखिएगा इनके बारे में, इनका नाम है जोया अग्रवाल। क्या नाम है? जोया अग्रवाल नाम है, जो कि संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता के रूप में नियुक्त की गई है। ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में मिस यूनिवर्स 2021 का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो ये आप सभी को पता होगा कि देश की ये तीसरी महिला बन गई हैं जिन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। नाम इनका है हरनाज कौर संधू। क्या नाम है? हरनाज कौर संधू नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में मिस इंडिया यूनिवर्स के रूप में किसे चुना गया है? तो ये नाम भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर चुनी गई थी वैष्णवी सिंह। क्या नाम है? वैष्णवी सिंह नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो ये खिताब जीता डॉक्टर अक्षता प्रभु ने। किसने जीता? डॉक्टर अक्षता प्रभु ने जीता है मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड का खिताब। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में VLCC Femina Miss India World 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता था मानसा वाराणसी ने। ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी ऑलरेडी 2 से 3 एग्जाम में आ चुका है। मानसा वाराणसी की बात करें तो ये तेलंगाना राज्य से है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और जो आपके 2021 का मिस वर्ल्ड कंपटीशन है उसमें भी ये भारत की तरफ से पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में मिस ट्रांस ग्लोबल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो मिस ट्रांस ग्लोबल की अगर हम बात करें तो पहली भारतीय जो महिला बनी है नाम है सुरती सितारा। क्या नाम है? सुरती सितारा इनका नाम है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
आखिरी प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में मिस अर्थ इंडिया 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ये जो खिताब है इसको जीत लिया है रश्मि माधुरी ने। किसने जीता? रश्मि माधुरी ने जीता। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो इस प्रकार से 2021 में जो हमारी 50 महिलाएं सबसे ज़्यादा चर्चित रही थीं उनसे जुड़े हुए सारे प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है। वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में आप लोग नीचे कमेंट में भी अपनी राय दे सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।